गुड मॉर्निंग, मैं ममता वाजपेयी। तो चलिए आज लौकी की कढ़ी बनाना सीखते हैं। अब आप कहेंगे कि मैं तो ये बेलें दिखा रही हूँ। तो पहले एक चक्कर छत पे लगा लेते हैं, फिर चलते हैं नीचे kitchen में। ये बेल आप देख रहे हैं कुंदरू की है। तो मैं छत पे बहुत सारी लौकी तोरई जब उगाती हूँ तो बहुत सारी फसल आती है, एक साथ आती है। तब फिर हमें अगर स्वादिष्ट बनाना है तो हम वैरायटी बदल के, टेस्ट बदल के तरह तरह से सब्ज़ी बनाते हैं। और उसी सिलसिले में मैं ये लौकी की कढ़ी बनाती हूँ। मुझे लगता है आप सब भी बनाते ही होंगे, पर आज आप देख लीजिए कि मैं कैसे बनाती हूँ सादा सरल सी कढ़ी। और प्याज लहसुन तो मैं खाती नहीं हूँ, कम खाती हूँ, पसंद नहीं मुझे। तो ये थोड़ी सी लौकी है, ये होगी ढाई सौ ग्राम, एक इंच अदरक और हरी मिर्च। और मैं बनाने जा रही थी, फिर मुझे याद आया कि मैं रिकॉर्ड कर लूँ। तो बस ये देखिए, एक कप दही है, क्योंकि ये बहुत खट्टा है तो सिर्फ एक कप ही लिया है। अगर आपका दही कम खट्टा होगा तो आप ज़्यादा ले सकते हो। और ये धनिया, मिर्च, हल्दी, नमक जितना आप खाते हो उस हिसाब से डाल लो। और ये एक चम्मच बेसन सब्जी परोसने वाला। इस बेसन को उस आधा कप दही में मिलाकर फेंट लेते हैं, ताकि बेसन की भी जो गुठलियाँ हैं वो फूट जाए और दही में भी लम्स होते हैं वो भी पूरी तरह से छाछ जैसी कंसिस्टेंसी आ जाए उसकी। तो मसाले आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, या सारे मसाले हमने इसमें डाल दिए हैं। ये देखने में ज़्यादा लग रहे हैं पर आधा आधा चम्मच है सब कुछ। और कढ़ी थोड़ी चटपटी ही अच्छी लगती है। इसको अच्छे से फेंट के फिर हम इसमें मिला लेंगे पानी। तो ये एक चम्मच बेसन, एक कप दही में, और मैं करीब तीन लोटे पानी मिलाऊंगी। दो लोटे तो मैंने अभी डाल दिया है, यानी कि ये जो बर्तन है ये पूरा भर जाए। फिर एक लोटा कुकर में जब छौंकूंगी तब भी डालूंगी। ये कुकर में हमने तेल डाल दिया, आप जो भी तेल खाते हो वो तेल ले लें। छौंकने के लिए हम इसको हींग जीरे में छौंकेंगे। एक टुकड़ा हींग का, हमारी हींग बहुत तेज़ है इसलिए हमने बहुत ज़रा सा टुकड़ा डाला है। और ये जीरा डाल दिया। और इसके बाद हम कटी हुई जो लौकी है वो डाल देंगे। उसी के साथ अदरक और एक हरी मिर्च भी एक साथ सब डाल देंगे। और हमारा उद्देश्य है कि इस लौकी को हम पहले पका लें, क्योंकि छाछ पहले, छाछ डालने के बाद लौकी गलेगी नहीं। लौकी को पहले गलाना ज़रूरी है और वो उबली उबली सी ना लगे, इसके लिए हमने थोड़ा तेल डाला है और थोड़ी नमक हल्दी डाल दी है। सारे मसाले हम पहले उधर बेसन में डाल चुके हैं, तो इधर नमक हल्दी ज़्यादा ना डालें। और चम्मच से चलाते हुए इसको ज़रा भूनें और फिर कुकर का ढक्कन बंद कर दें। इससे क्या होगी, ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाएगी, लेकिन बहुत देर तक बंद ना करें क्योंकि इसमें हमने पानी नहीं डाला।
एक मिनट के आसपास मैंने रखा और ये विसल निकाल के देखा खोल के, और देखने पर मुझे लगा कि ये अभी हार्ड है, तो मैंने एक कप के अनुसार थोड़ा सा पानी डाल दिया और फिर मैं एक ढक्कन लगा दूंगी और एक विसिल ले लूँगी। और एक विसिल लेके दो मिनट तीन मिनट रुक के और फिर मैं स्टीम निकाल के देखती हूँ तो ये देखिए लौकी गल गई है। इसमें और कोई मसाले नहीं है, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक। अब हम वो जो दही में बेसन घोलकर हमने रखा था वो पूरा इसमें पलट देंगे। और खटास के साथ ये लौकी उबलेगी तो ये गलेगी नहीं, जैसी जितनी गल गई है उसी तरह की बनी रहेगी। ये डालने के बाद एक लोटा पानी और डाल दिया। अब लगातार चम्मच चलाना है तब तक जब तक कि कढ़ी में उबाल नहीं आ जाए। कढ़ी हमेशा कुकर में बनानी चाहिए ताकि वो आराम से उबलती रहे। और कढ़ी किसी भी चीज़ की कोई सी भी कढ़ी हो उसको देर तक धीमी आंच पर उबालने से वो बहुत अच्छी स्वादिष्ट बनती है। तो मैं भी यही करूँगी, उबाल आ गया, अब मैं बस अपना ये ढक्कन रख दूँगी, गैस मद्दा कर दूँगी और अपने दूसरे काम में लग जाऊँगी। बीच बीच में एक आध बार चम्मच चला दूँगी। और देखिए मैं बहुत गाढ़ी नहीं खाती हूँ तो मैंने अपने हिसाब से इतनी गाढ़ी कढ़ी कर ली है। और लौकी आपको जस की तस दिख रही है, देखो घुलती नहीं है लौकी इसके साथ। और फिर मैंने ये डोंगी में पलट ली है और अब इसमें धनिया डाल दिया। आप चाहें तो ऊपर से प्याज लहसुन का तड़का डाल सकते हैं, लाल मिर्च का, खड़ी मिर्च का तड़का डाल सकते हैं। अब मैं तो घर के लिए बहुत सिंपल सा सो सादा सी बनाती हूँ, तो ये इसी तरह की कढ़ी बनती है, बहुत स्वादिष्ट बनती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।